जय जवान जय किसान जी हाँ दोस्तों यह बात मैंने नहीं यह हमारे देश के बड़े ऐसे नितार लाल बादु शास्त्री जी ने कहा था जी हाँ दोस्तों हमारे जवान तो देश की सरहत पर प्रक्षा तो कर रही है देश की पर हमारे देश के अंदर जो किसान भाई है आज कुछ ऐसी है कि कही पर ना कही पर आज उनको जो सरकर के मात्रम से जो एक योजना आती है सच में क्या उनको इस योजना का फाइदा मिलता है या नहीं जी हां दोस्तों जी आज हम इसी मुद्धे पर बात करने जा रहे हैं दोस्तों कि आज कि हमारे किसा भाईयों के लिए ऐस से कौन से योजना हैं जहां पर उनका फार्टा ले सकते हैं तो चली दोस्तों शुरू करते हैं आज हमारी यूनिवर्सल बॉक्स में क्या है आपके लिए खास जी हां दोस्तों हमारे किसन भाईयों की लिए जो सरकार से जो कहीं हर साल हर प्रजेट में एक योजनाय लागू होती है योजनाय प्रदान की जाती है है पर सचमुच क्या हमारे केसन भाईयों तो के यह योजनाय पहुष्ति है या भी नहीं जी आ दोसतों आज हम बात करने जा रहें आईसे योजना के बारे में इसका नाम है किसनद क्रेडिट का जीए किसान क्रेट काड़ के अगर हम बात करते हैं किसान बज्रीन Yes तुमें अधियों किसान के ड्मा पत्रेट करते हैं राय किसान क्रेटि कार्ड है जो युजना है यह किसे मिलते हैं अगर देखा जाए तो प्रधान मंत्री किसान निदी सम्मान योजना के लाभारतियों को किसान के रिट कार दिया जाता है और दोस्तों आप सभी लोगों को तो मालूम होंगा कि हमारे देश की सरका हर साल एक नया बजेट लाती है तो बजेट में अलग-अलग शितरे केलिए अलग-अलग पैकेज कि गोशित किया जाता है वैसे इसेम अलग-अलग शितरे केलिए योजना भी लाभू की जाती है जी हाँ दोस्तो साल 2020 में हमारे देश के प्रधामंतर नरेंद्र मोधी जी ने ऐसे ही खेती सम्मंद्र ऐसी योजना ये लागू की है जहाँ पे हमारे किसान भायों के लिए उस योजना के माध्यम से अलग-अलग फायदे हो सकते किसान क्रड़ सम्मंद्र योजना है अब देखी दोस्तो ये किसान क्रड़ कर्ड़ आप कईसे कर और बेया सकते होocy24 आपके नजदीबjing जाकर उसके बैक मेनेजर से इस संब्धी पुरी जानकारी ले सकते हों अगर देखा जो तो पुरी जानकारी वो आपको दे देते हैं उसके उपर आपको कुछ ज्यादा कुछ नहीं करना पड़ता है देखे तो वहां पर आपको आपके आदार काट की फोटो कपी देने और साथ में आपके खेदी संब्धी कुछ दस्तावेवज भी देने पड़ते हैं जहां पर आपको पुरी पूर्पूर इस संब्धी योजना के बारे में इंफॉर्मेशन देनी पड़ते हैं और चौदे दिन के अंदर भी आपको यह किसन क्रेडिट कार आपके घर पर पहुंच जाता है अगर मान के चलो दोस्तों कि आज यह 14 दिन के अंदर आप किसन क्रेडिट कार प्राप्त नहीं कर पाते हो तो इस संब्धी सभी एक शिकाय दर्ज करा सकते हैं दोस्तों आप सभी लोगों को मालू होता होंगा कि आज जो भी सरकार आती है वह हमारे किसान भाइव के नहीं नहीं योजनाय तो लाती है पर आपको मालू है कि कही पर नहीं पर ऐसे बहुत सारी योजनाय होती जहां पर एक एज लिमिट का साल की उम्र की जरूद नहीं है पर अगर आप इस केसान क्रेडिट कार सम्म्ण द्योजना अगर किसे प्राइवेड बैंक मैंसे अगर इसका फाइदा उटाते हों तो सही पर इस पर आपको कम से कम साथ साल की उम्रती का क्या है पाबंदिय मतला एक तकाजा है कि साथ साल की उम्रत का एक इंसान एक नीजी और प्रावेट बैंक में से इसका फाइदा ले सकता है अगर सहरवजनी के पब्लिक सेक्टर बैंक से अगर इस किसन क्रेडिट कार्ड का अगर फाइदा लेते हो तो यहां पे उम्रत की कोई जरूत नहीं है अतलब 18 साल के ऊपर का कोई भी किस इसके क्रेडिट कार्ड यूझना की ऐसान लेशत सकता है अब दिखें दब उम्रत की इस वाइदे के लिए एक जरूरत और ता महिकnd साबीत होता है अब देख्यंब यहां पे हमारे किसान भाई बहुत सारे साल बर मैनत करते हैं बहुत सारे वह फसल उगाते हैं फिर भी उनको कहीं पर बहुत अई हुए नुकसान होदा है चाहे वह बारिश की वज़द से हैं ज़ित कहीं पड़ी नासरी भशादाष से भी सकता है पर उनके लिए एक ऐसे फाइदें से हैं कि एक कीसान क्रेटीट कार्ट के माद्धियम से सस्ते द्यामपर क्या मिल रहा है आपको करजा मिल रहा है और दुसरे फाइदा अगर देखते हैं तो यहां पर आपको देखने को मिल सकता है कि आप जो भी किसान भाई अपने खेति संबंधित जो काम करते हैं वाले कब लियर चारा है् होठी भी भी किसान भाई उसके लिए क्या मिल रहा है helpless करसा मिल रहा है कम आपको तीसरा फाइला दें कि अब यहाद रहे तो मतलब आपको एक बीमा भी यहां पर किया मिल रहा है इस योजना के अंदर आपको भीमा राशी मिल रहे हैं दोस्तों अब देखिए दोस्तों यहां पर हमारे स्मान्नी योजना के देखा जाए तो यह किसान क्रड़िट करहारермी पूरी कोशिशक कर रही है योंजना पहुचाने के लिए अब देखें दोस्तों हमारे यहां पर अईसे बहुत सरी योजना है वो हमारे किसन भाईयों तक नहीं पोश्ती हैं, पर फिर भी आज ये सरकार ऐसा प्रचार करें कि हमारे किसन भाईयों के लिए ये योजन एक अच्छी खासी, अच्छी योजना साबित हो और उसके लिए कम से कम जाद़ से जाद़ इस योजना का लाग लेना भी जरूरी हैं दोस्तों इस योजना के बारे में हमारे किसान भाईयों के मन में कुछ न कुछ सवाल भी होते हैं जैसे इसके फायदे हैं वैसे भी कुछ न कुछ नुकसान भी हो साथे ऐसे एक सवाल उनके मन में हमेशा रहते हैं अबर देखा जाए तो इसकी एक मुद्धे के लेकर एक बात हमेशा चलती है, अगर इसकी बीमाराशी की अगर हम भात करते हैं, जहां पर देखा जाए, तो देखिए इस मृत्य के स्थिति के अंदर जो काडधारक होता है, मतलब जिसके नाम से जो काड़ होता है, किसां मतलब मृत्य के स्थिति में काड़ दारक के परिवार को कम से कम पचास हजर का रुपे का क्या वो क्लेम किया जा सकता है, या फिर किसी भी किसां भाईयों कोई कम से कम दोनों आंग या दोनों आख, या फिर एक आंग या एक आख भी शतिग्रस्त होने पर कम से कम उसे पच उसे कम से कम 25,000 रुपे का कभी होता है विख बिमारशी की भुखता की Heavenly Heavenly और दूसरी बात यह भी है दोस्तों कि जैसे मैंने आपको बता है कि आज किसान भाईयों को इस किसान क्रeडटिट काड़ के माद्याम box किसंप्रद लोन से ससते डरपर ससते बैस दरपर देखिए दोस्तों बीना करान्ट मिल जाता है पर वो कितना निल्टT मिलसकता है将 फाइद तो अच्चा है कि हमारे किसंद भाई यो की इस किसंद क्रेड़ के माद्य मोम से बinging गरेंटेट लोन या करजा मिल जाता है पर देखिए इसकी भी कंडिशन है कि हमारी किसान भाहियों को बीना गरेंटेट करजा कम से कम एक साल में देखा जाए तो एक लाग के उपर मतलब कम से कम एक लाग साथ हजार की एक निवनतम हर रक्कम बोल सकते हैं, वहाँ पर उनको ये क्या मिल सकता है, करजा मिल सकता है, मतलब कम से कम देड़ लाग और देड़ लाग के उपर उनको क्या मिल सकता है, बीना गैरांटीट करजा मिल सकता है, और उस किसां क्रेडिट कड़के माध्यम से पतलब 4% ब्याज के हिसाब से उनको 5 साल में कम से कम 3 लाग रुपे था का सस्ते बिना वेरांटिट क्या मिल जाता है करजा मिल जाता है वो करजा कम से कम वो अपने पूरे खेती सब्सक्राइब कर सकता है इस योजना के अगर हम फायदे के अगर बात कर सकते हैं तो हमारे से किसान भाई यह भी इस योजना का फायदा नहीं लेते बलकि बांकी भी किसान जो मान के चलो पशुपालन वेबसाइट से भी संबंदित है और जो मत्सेपालन वेबसाइट से भी संबंदित किसान है वो भी इस किसान के रिट का क्या लग सकते हैं अब उसके लिए उनको यह फायदा कैसा हो सकता है देखी दोस्तों अब जो कोई किसंद कषुपार्ण और मज्सपार्ण कर रहे हैं तो उसको इस योजनद के माध्यम से कम से कम उसको साल भर में 2,00,00, क्या कर्दा उनको 4% बैज के ऊपर है हु क्या क्या candle कार्जा इस किसंद कर्दा सी मिल सकता है और दोस्तों देखे कि आज बहुत सारे इस योजना के बारे में हर किसन भाई को क्या कर रहे हैं पर फिर भी प्रक्ती से लग रहा है कि हमारे देश की किसनों को यह योजना पर ऑवट एसा-किसन भाई भी हमा रहे हैं जिनको इस किसन के क्रिडिट कार्ड के बारों में नहीं मारूम है। आज देखिए हमारे सरकार्वा यह कहना है कि आज हमारे देश में कम से कम 60 करोड 68 लाग लोगों तक यह किसन करिडिट कार्ड पहुँच चुका है। पर फिर भी आज कम से कम देखा जाए तो 3-4 करोड लोगों तक जो 3-4 करोड किसान भायोतों किये किसान ग्रीडर कार्ड अभी तक नहीं पहुचा है दोस्तों तो मैं उन किसान भायों को इस वीडियो के माध्यम से अच्छी योजना के माध्यम से वह अपने खेती समद्य सभी आवश्यक ऐसे ही सभी साथनों के लिए इस योजना का फाइदा उठा सकते हैं तो देखिए दोस्तों एक अच्छी योजना है इसके लिए आप एक कया कर सकते हो फाइदा उठा सकते हो एक अच्छी योजना आपके शहर में एक लाए है सरका में तो इसका जब रुठे आप फाइदा उठाई है तो आज हमारे सरकार, हमारे किसन भायों के लिए ऐसे बहुत सारी योजना लाती है, हर साल हमारे पार्लामेट में हर साल बजट होता है, बजट स्थापित होता है, उसमें अलग-अलग शेत्रे के लिए क्या होता है, पैकेज भी हमारे सरकार जाय करती है, पर वो जो पैकेज जो क्या होता है कई पे ना कई पे बहुत सारे लोग उसका फायदा लेते हैं और कई पे ना कई पे लोगों को मौलूमात भी नहीं होती है और मैं सभी किसन भायू से और निवेदन करना चाहूं कि ऐसे बहुत सारी योजना है जो इसका फायदा ले सकते हैं फायदा लेना चा तो मैं सभी किसन भायू से रिक्वर्स करूंगा कि ऐसी योजनाय आप अपने रज़्दे की ब्यांत में जाए और वहां से पुरी जानकार लिचे और इस सभी योजनाव का फायदा लिए तो दोस्तों आज की वीडियो हमारे कैसे लगे आज का टॉपिक हमारे कैसे लगा यह क्या आएब कमेंट सेक्षेम में जरूर बताए और वीडियो को लाइक करना मतelect भूलिए और चानल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिए अगर वीडियो लाध अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर किजिए टोब दोस्तों मिलते हैं हमारे एक लिप अगले वीडियो की त